जी हाँ दोस्तों, तो आगे आज के इस लेक्चर में आज हमको जानना है वायु और वायु के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु। आज इसके विषय में आज हम मतलब पूरी जानकारी ले ही लेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जरूर। तो देखिए, आपने रस्सी या तार पर टंगे कपड़े को हिलते देखा होगा। जी हाँ दोस्तों, आप तो जानते ही होंगे कि रस्सी पर कोई कपड़ा टांगा हुआ है तो वो तो हिलता है ही है ही। तो अब आगे देखिए, चलते हुए पंखों के नीचे किताबों के पन्नों को आप फड़फड़ाते हुए देखे होंगे। माना कि कोई पंखा चल रहा है और उसके सामने कोई बुक रख दीजिए तो उसके जो पन्ने हैं क्या होते हैं, फड़फड़ाने लगते हैं, फड़फड़ाने लगते हैं, देखा होगा। तो आपने तो पेड़ों के पत्तियों भी हिलते देखा होगा। जी हाँ दोस्तों, आपने भी जो पेड़ के पत्तियाँ हैं क्या उसको हिलते देखा होगा। क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों और किसके कारण होता है? क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों और किसके कारण होता है? ये सभी गतिशील वायु के सहायता से होते हैं, जिसे हम गतिशील वायु को हम हवा कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, गतिशील वायु को हम पवन भी कहते हैं, समझे। तो देखिए, ये तो आपको पता लग गया कि जब कोई कपड़ा टांगा हुआ है तो वायु के सहारा हिलता है और किताब के पन्नों हिलवे करता है, और पेड़ पौधे की पत्तियाँ किसके जरिए हिलता है, तो वायु के जरिए हिलता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये सभी जो कार्य है ना गतिशील वायु के सहायता से हो रहा है, जिसके हम कह सकते हैं कि ये क्या है, गतिशील वायु क्या है, हवा है। जी हाँ दोस्तों, तो इसके विषय में हम कुछ महत्वपूर्ण बिंदु बात कर ले रहे हैं। तो आगे देखिए, इसका महत्वपूर्ण बिंदु है। जी हाँ दोस्तों, आगे है इसका महत्वपूर्ण बिंदु। देखिए, वायु तो, तो वायु भी कहते हैं और तान भी कहते हैं, वात भी कहते हैं और वायुमंडल भी कहते हैं और समीर भी कहते हैं और पवन भी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, इत्यादि। यानी कि ये सब नाम अगर आपको कहीं भी दिखे तो इसका मतलब आपको होता है वायु, समझे। तो वायु, तान, वात, वायुमंडल, समीर, पवन इत्यादि को सब मतलब वायु ही होता है, यानी हवा ही होता है, समझे। इत्यादि के बारे में आज महत्वपूर्ण बिंदु बात करेंगे। तो दोस्तों, हवा पृथ्वी का वायुमंडल है। ये जो हवा है ना, हमारा पृथ्वी का क्या है, वायुमंडल है। पहला बिंदु ये रहा, पहला बिंदु ये है। और दूसरा बिंदु है, इसके बिना मनुष्य जीवित नहीं रह सकता है। जी हाँ दोस्तों, इसके बिना मनुष्य ही नहीं, मतलब हर जीव जो है मतलब जीवित नहीं रह पाएगा अगर क्या, अगर वायु न रहे तो, ठीक है। तो इसके बिना मनुष्य जीवित नहीं रह सकते हैं। और आगे देखिए क्या है, इसके बिना संभव पृथ्वी पर रहने वाले सभी जीवों का जीवित रहना असंभव है। जी हाँ दोस्तों, अगर वायु न रहे तो इसके बिना पृथ्वी पर रहने वाले जीवों का जीवित रहना असंभव है, बिल्कुल असंभव है, क्योंकि रहेगा ही नहीं तो कैसे कैसे लोग जिएगा। तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि वायु के बिना लोगों को रहना
संभव नहीं है।
इसका आकार और आयतन अनिश्चित होता है। जी हाँ दोस्तों, इसका जो आकार होता है ना अनिश्चित होता है, यानी कि वो जिस चीज़ में जाता है उस चीज़ का आकार लेता है, ठीक है। तो और इसका आयतन और आकार क्या होता है, अनिश्चित होता है। अब देखिए, यह बहुत सारे गैसों एवं धूलकण का मिश्रण है। जी हाँ दोस्तों, वायु जो है बहुत सारे गैस और धूलकणों का मिश्रण है।
गैसों कहने का मतलब समझ रहे हैं, ये सब नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये सब क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, ये सब आपको गैस ही है। और धूलकण यानी धूल जो होता है ना, उसमें धूलकण भी उपस्थित है। तो वायु में बहुत सारे धूलकण और अन्य गैसों भी उपस्थित हैं। और यह एक द्रव्य है। बात करिए क्या है, एक द्रव्य, यानी द्रव्य का मतलब द्रव्य को दूसरा नाम और है जिसको हम पदार्थ बोलते हैं, समझे। तो ये क्या है, एक द्रव्य है यानी पदार्थ है। जी हाँ दोस्तों, और इसका कोई वास्तविक रंग नहीं होता है, इसका कोई वास्तविक रंग नहीं होता है कि लाल है तो पीला है तो हरा है, ये कोई भी रंग का नहीं होता है, ठीक है। ये क्या होता है, इसका कोई वास्तविक रंग नहीं होता है। और इसके बाद है यह गंधहीन होता है। यह क्या होता है, वायु गंधहीन होता है। गंधहीन कहने का मतलब होता है दोस्तों, मतलब इसमें कोई गंध ही नहीं है, ठीक है। तो यह क्या होता है, गंधहीन होता है, समझे। अब देखिए वायु सभी दिशाओं में दाब डालती है। जी हाँ दोस्तों, वायु जो है सभी दिशाओं में क्या करती है, दाब डालती है। एग्जाम्पल के लिए हम कह सकते हैं, क्या आप जानते हैं गर्मी के दिनों में टायरों में हवा क्यों कम भरी जाती है? क्योंकि वायु जो है दाब डालती है। जिस जिस तरह से अगर वायु गर्म होती है ना, तो वह ज़्यादा मतलब दाब डालती है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि वायु सभी दिशाओं में दाब डालती है। तो ये थे आपको वायु से मिलता जुलता और भी महत्वपूर्ण बातें। और इसी तरह के महत्वपूर्ण बातें को जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक मतलब जो होता है ना सब्सक्राइब और बेल आइकन सब दबा दीजिए, तभी आपको सही समय पर मेरा वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।